राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूथ एंड कपल के सबसे favourite place Andaman and Nicobar island के बारे में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप Andaman and Nicobar island कैसे जाएं, Andaman and Nicobar island में ठहरने की क्या व्यवस्था रहेगी, Andaman and Nicobar island में आप डे बाय डे कैसे घूम सकते हैं और कहां-कहां घूमने के लिए जा सकते हैं एंड यहाँ पर होने वाली एक्टिविटीज़ को आप कहाँ और कैसे कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों हम आपको ये भी बताएंगे कि Andaman and Nicobar आने का बेस्ट टाइम कौन सा रहेगा और इस पूरे ट्रिप को आप कम से कम बजट में कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो में हम आपके ऐसे ही और भी कई सारे डाउट्स को क्लियर करेंगे, इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिएगा जरूर। चलिए दोस्तों देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। दोस्तों Andaman and Nicobar island Bengal के खाड़ी में स्थित है और हिंद महासागर के जल सीमा से सटा आइलैंड है, जहां पर यूथ से लेकर कपल्स एंड फैमिलीज इंजॉय करने के लिए आते हैं। यहाँ के beaches, adventure activities and beauty को देखने के लिए दुनिया भर से टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं। Andaman and Nicobar island में जो भी एक बार आता है वो यहाँ से कई सारे लाइफ की बेस्ट मेमोरीज लेकर जाता है। यहाँ पर हनीमून को सेलिब्रेट करने के लिए कई सारे कपल्स आते हैं। सीजन टाइम में तो आलम यह होता है कि Andaman and Nicobar island में टूरिस्ट की भीड़ देखने को मिलती है। दोस्तों Andaman and Nicobar पर कई सारे ब्यूटीफुल आइलैंड हैं जहां पर जाकर आप भी इंजॉय जरूर करना चाहोगे। यहां पर कई सारे ऐसे प्लेसेस हैं जहां पर लोग जाना चाहते हैं, जिनके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। चलिए दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आप Andaman and Nicobar island तक कैसे पहुंच सकते हैं। दोस्तों Andaman and Nicobar तक पहुंचने के लिए आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, जिनमें पहला ऑप्शन फ्लाइट के थ्रू जाने का रहता है एंड दूसरा ऑप्शन क्रूज यानी कि शिप के थ्रू जाने का रहता है। अगर आप फ्लाइट के माध्यम से Andaman and Nicobar island तक पहुंचना चाहते हैं तो दोस्तों Andaman and Nicobar island के सबसे नियरेस्ट एंड एकलौता एयरपोर्ट पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट है, जिसे वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी कहा जाता है। आपको पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट तक के लिए चेन्नई या कोलकाता से डायरेक्ट फ्लाइट की कनेक्टिविटी मिल जाती है, जो कि आपको दो से ढाई घंटे में पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट तक ड्रॉप कर देती है। एंड दोस्तों दूसरा ऑप्शन है शिप का यानी कि क्रूज का। अगर आप शिप के माध्यम से Andaman and Nicobar तक पहुंचना चाहते हैं तो दोस्तों ये शिप आपको चेन्नई, कोलकाता या फिर विशाखापट्टनम से मिल जाते हैं, जो कि आपको पोर्ट ब्लेयर तक ड्रॉप कर देते हैं। ये शिप तीन जगहों से हर महीने में एक बार चलते हैं, जिनसे पहुंचने के लिए आपको दो से तीन दिन लग जाते हैं। ये शिप सिर्फ गवर्नमेंट के थ्रू चलते हैं, जिनके टिकट आप पंद्रह से बीस दिन पहले इनकी गवर्नमेंट वेबसाइट पर जाकर आप टिकट को बुक करवा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर पहुँचने से पहले एक डाउट आपका क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पर आने के लिए आपको किसी भी तरह की वीज़ा की नीड नहीं होती है, because ये इंडिया की यूनियन टेरिटरी है, इसलिए यहाँ पर इंडियंस के लिए कोई वीज़ा की नीड नहीं पड़ती है।
चलिए दोस्तों, अब आप पोर्ट ब्लेयर तक पहुँच चुके हैं तो अब सबसे पहले बात करते हैं कि आप कहाँ और कितने बजट में ठहर सकते हैं। दोस्तों, ठहरने के लिए आपको अच्छे एंड बजट होटल्स गोलघर के आसपास में या फिर जंगली घाट के आसपास में मिल जाते हैं, जो कि आपको यहाँ पर अच्छे एवरेज होटल हज़ार रुपये से पंद्रह सौ रुपये तक में मिल जाते हैं और इन होटल्स की एयरपोर्ट से दूरी ओनली दो से तीन किलोमीटर तक की रहती है। चलिए दोस्तों, ठहरने की व्यवस्था के बाद अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर खाने पीने की क्या व्यवस्था रहेगी। दोस्तों, खाने पीने की व्यवस्था के लिए आपको पूरे अंडमान एंड निकोबार ट्रिप में कोई प्रॉब्लम्स नहीं आने वाली है, because यहाँ पर आपको रेस्टोरेंट इजीली देखने को मिल जाते हैं एंड एक नॉर्मल थाली की कॉस्ट यहाँ पर दो सौ रुपये से ढाई सौ रुपये तक पड़ती है। चलिए दोस्तों, अब आपको डे बाय डे बताते हैं कि आप अंडमान एंड निकोबार में कहाँ-कहाँ घूमने के लिए जा सकते हैं। दोस्तों, डे वन में आप पोर्ट ब्लेयर पहुंचकर सबसे पहले Havelock island and Neil island के लिए बोट की टिकट बुक करवा लें। इन टिकट की बुकिंग के लिए आपको मेरीना जेट्टी के लिए जाना होगा, जहां से आपको हैवलॉक आइलैंड के लिए ट्रिप की तीसरे दिन की टिकट बुक करवानी होगी। एंड ट्रिप के चौथे दिन के लिए आपको हैवलॉक आइलैंड से नील आइलैंड तक के लिए बोट की टिकट बुक करवानी होगी। एंड फोर्थ डे में आप नील आइलैंड से पोर्ट ब्लेयर तक की वापस की टिकट भी बुक करवा लें। यहीं पर आप एक साथ इन तीनों टिकट को भी बुक करवा सकते हैं। एंड मेरीना जेट्टी से इन तीनों टिकट को बुक करवाने के बाद आप सबसे पहले सेलुलर जेल देखने के लिए जा सकते हैं, जिसे काला पानी जेल के नाम से भी जाना जाता है। ये सेलुलर जेल ब्रिटिश के टाइम की जेल है, जिसे ब्रिटिशर कैदियों को सजा देने के लिए यहाँ पर रखते थे। आज के समय में आपको इसके अंदर काफ़ी सारे कैदियों के स्टैचूज देखने को मिलते हैं। एंड यहाँ पर लाइट एंड साउंड शो भी होता है, जिन्हें आप देख सकते हैं। यहाँ पर ये काफ़ी खूबसूरत नज़ारा होता है। सेलुलर जेल की एंट्री टिकट की बात करें तो यहाँ पर तीस रुपये पर पर्सन की एंट्री टिकट रहती है। उसके बाद आप कॉर्बिन्स कॉप बीच के लिए भी जा सकते हैं। कॉर्बिन्स कॉप बीच पोर्ट ब्लेयर के सबसे फेमस बीचेस में से एक है, जहाँ पर कई सारे वाटर एक्टिविटीज़ भी आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप यहां पर छोटी-मोटी ही वाटर एक्टिविटीज़ करें, बिकॉज आगे आने वाली प्लेसेस पर आपको अच्छी वाटर एक्टिविटीज़ देखने को मिलेगी, जिन्हें आप वहां पर कर सकते हैं। एंड दोस्तों, यहाँ पर आप बीच पर नारियल पानी भी इंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों, पोर्ट ब्लेयर में आप इन सभी प्लेसेस को कवर करने के लिए ऑटो या टैक्सी की बुकिंग करके इसकी साइट सीनिंग कर सकते हैं। ये थोड़ा एक्सपेंसिव ऑप्शन रहेगा। दूसरा ऑप्शन है कि आप इन प्लेसेस पर विजिट करने के लिए आप होटल्स के पास से ही स्कूटी रेंट पर ले सकते हैं, जो कि आपको पाँच सौ रुपये से छः सौ रुपये पर डे के हिसाब से मिल जाती है। एंड आप डे वन में टिकट बुक करवाने के बाद एंड इन प्लेसेस पर घूमने के बाद आप अपने होटल में रेस्ट करने के लिए आ सकते हैं। और दोस्तों, नेक्स्ट डे यानी कि डे टू में आप रोज़ आइलैंड के लिए जा सकते हैं। ये एक खूबसूरत आइलैंड है जिसे आज के समय में नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। आपको यहाँ पर पहुंचकर काउंटर से टिकट लेनी होती है, जो कि तीस रुपये पर पर्सन की रहती है। एंड रोज़ आइलैंड के अंदर आपको खूबसूरत दृश्य दिखाई देते हैं। यहाँ की हिस्ट्री को भी यहाँ पर दर्शाया गया है।
एंड आप यहाँ पर पुराने गवर्नमेंट हाउस को भी देख सकते हैं। एंड हाँ, आपको यहाँ पर काफ़ी सारे हिरन भी देखने को मिलेंगे। दोस्तों, रोज़ आइलैंड की पूरी साइट सीन अगर आप बैटरी कार के थ्रू करना चाहते हैं तो आपको इसमें अस्सी रुपये पर पर्सन की टिकट लेनी होगी। अदरवाइज आप इसको पैदल भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। एक से डेढ़ घंटा लगता है इसको पूरी तरीके से एक्सप्लोर करने में। अगर बात करें कि आप पोर्ट ब्लेयर से रोज़ आइलैंड तक कैसे पहुंचे तो आप Rajiv Gandhi water sports complex पहुंचकर वहां से रोज़ आइलैंड तक पहुंचने के लिए बोट की टिकट की बुकिंग करवा सकते हैं। यहां से रोज़ आइलैंड के लिए टिकट की चार्जेस है तीन सौ सत्तर रुपये पर पर्सन के हिसाब से रहता है। उसके बाद आप नॉर्थ बे आइलैंड के लिए जा सकते हैं, जिसमें आपको पहुँचने के लिए बीस से तीस मिनट लगता है बोट के थ्रू। दोस्तों, नॉर्थ बे आइलैंड एक ब्यूटीफुल आइलैंड है जो कि काफ़ी सारी वाटर एक्टिविटीज़ के लिए जाना जाता है। यहाँ पर आप sea walk, parasailing and most famous scuba diving जैसे कई वाटर एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। स्कूबा डाइविंग के चार्जेस पैंतीस सौ रुपये पर पर्सन के हिसाब से रहता है एंड पैरासीलिंग के बत्तीस सौ रुपये पर पर्सन के हिसाब से। दोस्तों, इसकी टिकट भी आप सेम तरीके से Rajiv Gandhi water sports complex पहुंचकर वहां से इसकी टिकट बुक करवा सकते हैं, जो कि पाँच सौ सत्तर रुपये पर पर्सन के हिसाब से रहती है। एंड दोस्तों, आपके पास एक और ऑप्शन रहता है, अगर आप इन दोनों प्लेसेस पर एक दिन में ही घूमना चाहते हैं तो आप इन दोनों आइलैंड पर घूमने के लिए एक ही साथ का टिकट बुक करवा सकते हैं, जो कि सात सौ सत्तर रुपये पर पर्सन की रहती है। रोज़ आइलैंड पर घूमने के लिए आपको एक से डेढ़ घंटे के आसपास का समय मिलता है, जो कि रोज़ आइलैंड को एक्सप्लोर करने के लिए काफ़ी रहता है। एंड ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप इन दोनों प्लेसेस पर एक ही दिन में विजिट करना चाहते हैं तो आप ओनली सुबह आठ बजे से दोपहर के दो बजे तक विजिट कर सकते हैं। एंड अगर आप सिंगल रोज़ आइलैंड पर विजिट करना चाहते हैं तो आपके पास पूरे दिन का समय है, आप किसी भी समय विजिट यहाँ पर कर सकते हैं। दोस्तों, मेरे हिसाब से आप इन दोनों प्लेसेस पर विजिट करने के लिए एक साथ वाली टिकट ही बुक करें। इनकी टिकट आपको राजीव गांधी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स से मिल जाएगी। अगर यहाँ पर आपको भीड़ देखने को मिलती है या फिर आपको यहाँ पर से टिकट नहीं लेनी है तो आपके पास एक और ऑप्शन रहता है ऑनलाइन टिकट बुकिंग का। आप book my boat dot com पर जाकर इसकी टिकट की बुकिंग कर सकते हैं, जिसकी वेबसाइट की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप यहां पर इंजॉय करने के बाद वापस अपने होटल में स्टे करने के लिए जा सकते हैं। एंड नेक्स्ट डे यानी कि डे थ्री में आप हैवलॉक आइलैंड के लिए जा सकते हैं। हैवलॉक आइलैंड एक ब्यूटीफुल आइलैंड है जहां पर काफ़ी सारे फेमस बीचेस हैं, जिन्हें एक्सप्लोर करने के लिए टूरिस्ट यहां पर ज़रूर आते हैं। एंड यहाँ पर काफ़ी सारे फेमस स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ भी होती है, जिन्हें आप यहाँ पर कर सकते हैं। एंड दोस्तों, यहाँ पर काफ़ी सारे फेमस बीचेस भी हैं जहाँ पर आप जा सकते हैं। जैसे सबसे पहले आप राधानगर बीच के लिए जा सकते हैं। राधानगर बीच पूरे आइलैंड का सबसे फेमस बीच है, जहाँ आपको काफ़ी ब्यूटीफुल नज़ारे देखने को मिलते हैं।
उसके बाद आप एलिफेंट बीच के लिए जा सकते हैं, जहां पर आप स्कूबा डाइविंग जैसे कई सारे वाटर एक्टिविटीज़ भी कर सकते हैं। एंड स्कूबा डाइविंग की चार्जेस यहां पर साढ़े तीन सौ रुपये पर पर्सन का रहता है। उसके बाद आप काला पत्थर बीच के लिए जा सकते हैं, जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल बीच है। अगर आप कपल्स हैं तो आपको यहाँ पर ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ आप काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। दोस्तों डे थ्री में आपको यहीं पर ठहरने की व्यवस्था करनी होगी। यहाँ पर ठहरने के लिए आपको होटल राधानगर बीच के पास में ही मिल जाते हैं, जो कि आपको यहाँ पर एवरेज होटल हज़ार से पंद्रह सौ रुपये तक में मिल जाएंगे। और मील के लिए भी यहाँ पर आपको किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। एंड दोस्तों हैवलॉक आइलैंड के इन सभी बीचेस पर घूमने के लिए आप स्कूटी रेंट पर ले सकते हैं, जो कि आपको पाँच सौ रुपये से लेकर छः सौ रुपये तक में पर डे के हिसाब से मिल जाती है। ये आपको आपके होटल के पास ही मिल जाएगी। एंड दोस्तों आप इन सभी प्लेसेस पर इन स्कूटी के थ्रू घूम सकते हैं। एंड इन सभी प्लेसेस पर घूमने के बाद आप अपने होटल पर रेस्ट करने के लिए आ सकते हैं। एंड उसके बाद आप नेक्स्ट डे यानी कि डे फोर में हैवलॉक आइलैंड से नील आइलैंड तक बोट के थ्रू जा सकते हैं, जिसकी टिकट की बुकिंग आपने पहले ही करवा ली थी, जैसा कि मैंने पहले वीडियो में बताया था। नील आइलैंड बोट के थ्रू पहुंचकर आप नील आइलैंड में सबसे पहले स्कूटी रेंट पर ले लीजिएगा, जिससे कि आपको नील आइलैंड के सभी प्लेसेस को एक्सप्लोर करने में परेशानी ना हो। यहाँ पर भी आपको पाँच सौ रुपये से लेकर छह सौ रुपये तक में स्कूटी रेंट पर मिल जाती है, जो कि पर डे के हिसाब से रहता है। नील आइलैंड पर आप सबसे पहले लक्ष्मणपुर बीच के लिए जा सकते हैं, जहां पर ज़्यादातर कपल्स आके हनीमून का अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। एंड फैमिलीज एंड फ्रेंड्स के लिए भी ये बीच काफ़ी फेवरेट प्लेस रहता है। एंड यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे वाटर एक्टिविटीज़ देखने को मिलते हैं, जहाँ पर आप इन एक्टिविटीज़ को भी कर सकते हैं। उसके बाद आप भरतपुर बीच के लिए भी जा सकते हैं। ये भी एक ब्यूटीफुल बीच है, जहां पर आप अपनी फैमिलीज एंड फ्रेंड के साथ काफ़ी इंजॉय कर सकते हैं। यहां पर आप ब्यूटीफुल पिक्चर्स को भी क्लिक कर सकते हैं। यहां पर काफ़ी देखने लायक नज़ारे होते हैं। एंड उसके बाद आप सीतापुर बीच के लिए भी जा सकते हैं, जो कि नील आइलैंड के सबसे फेमस एंड फेवरेट बीचेस में से एक है, जहां पर आप ज़रूर जा सकते हैं। एंड दोस्तों इन सभी बीचेस पर घूमने के बाद एंड नील आइलैंड पर अच्छे से टाइम स्पेंड करने के बाद आप इवनिंग में वापस पोर्ट ब्लेयर के लिए जा सकते हैं, जो कि आप बोट के थ्रू जाएंगे, जिसकी टिकट की बुकिंग आप डे वन में ही करवा चुके थे। एंड पोर्ट ब्लेयर में पहुंचने के बाद आप उसी दिन होटल में रेस्ट कर सकते हैं या फिर आप उस रात अपने शहर के लिए वापस लौट सकते हैं। दोस्तों ये चार से पाँच दिन की ट्रिप आपकी यहीं पर समाप्त हो जाएगी। दोस्तों खाने पीने की या ठहरने की या फिर स्कूटी रेंट पर लेने के लिए आपको पूरे ट्रिप में ज़्यादा परेशानी नहीं होने वाली है, बिकॉज यहाँ पर आपको इजीली ये सभी चीज़ें प्रोवाइड हो जाएंगी। अगर बात करें कि यहाँ पर आने का बेस्ट टाइम कौन सा रहेगा, तो आप यहाँ पर मानसून के समय को छोड़कर किसी भी टाइम आ सकते हैं, जैसे कि आप सितंबर से लेकर मई के एंड तक आ सकते हैं। इस समय आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छा मौसम देखने को मिलेगा। एंड अगर बात करें कि इस पूरे ट्रिप को कंप्लीट करने में एक कपल का कितना खर्चा आएगा, तो दोस्तों दो पर्सन का खर्चा इस पूरे ट्रिप को कंप्लीट करने में अठारह हज़ार से बीस हज़ार रुपये तक का आएगा।
जिसमें मैंने आपके पोर्ट ब्लेयर पहुंचने के बाद तक का खर्चा इंक्लूड किया है एंड इसमें मैंने आपके किसी भी तरह के एडवेंचर का खर्चा इंक्लूड नहीं किया है। दोस्तों आई होप मेरी इस वीडियो से आपको andaman and nicobar की ट्रिप की पूरी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन मुझसे छूट गई हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप हमें फेसबुक या इंस्टाग्राम पर मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। वहाँ पर भी हम आपको इसी तरह की जानकारी देते रहते हैं। आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें एंड अपने दोस्तों और परिवारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आने वाली इसी तरह की और भी वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। राधे राधे।